कि हेलो दोस्तों मैं हूं फरानकतरों मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागाता है अज हम बात करने वाले हैं हैली कल गेर की कैलकुलेशन के बारे में अगर आप भी हैली कल गेर की कैलकुलेशन सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप के लाच तक हमारे हमें हेली कल केर कटिंग ओन मिलिंग मशीन तो सबसे पहले हमें कुछ चीजे कुछ चीजे मानने पड़ती हैं यह दे रखी होती हैं जैसे कि दान्तों के संकिया मोडिल और एंगल हम दान्तों के संकिया माल लेते हैं जैसे हमें 40 दे रखी है तो हम निक लेते हैं यहा तो किसंगे हम मान लेते हैं, 40 और हम मोडूल मान लेते हैं, मोडूल बराबर 2 मान लेते हैं, और हम हैलिक्स एंगल जो है, वो 30 डिग्री मान लेते हैं, तो दूस्तों हमें ये कुछ चीज़ां दे रखी होती हैं, या हमें ये मानने पड़ती हैं, जैसे कि दातों की संक्या मोडूल हो गया हमारा हैलिक्स एंगल हो गया, तो इन चीज़ों की मतबस्ते ही हम बाकी के डायमेंड्स से निकालते हैं, जैसे हम अडेंडम, डेंडम हो गया, हमारा पिज़ डायमेटर हो गया, आउटसाइड डायमेटर हो गया, वोल डैप्त हो गया, कटर नमबर हो गया, सब हम इसी मतबस्ते निकालेंगे, तो देखि हो गया, दो, जो हमारा मोड़ डिल होता ह66 हमारा अडेंडम, क्ले टा है तो यहाँ पर हमारा अडेंडम हो जाएगा दो, अब बात कर लेते हैं हम तो तो टी ठी डाइंडम बरापर हमारो डिडा अडेंडम निकालने का हमारा फोर्मॉला होता है वन पॉइंट वन फाइब सेवीं इन्टू मोड्यूल तो यह हमारा डिटेंडम निकालने का फोर्मूला होता है अब हम इसमें मोड्यूल के वैल्यू रख देंगे 1.157 x 2 की हम इसकी कुणा 2 से करेंगे तो हमारे यहां पर आएगा 2.314 तो यह हमारे डिटेंडम आ चुका है अब बात कर लेते हम पिछ डायमेटर के बारे में तो पिछ डायमेटर देखते हैं हमारे कितना है पिछ डायमेटर के बादे में बात कर लेते हैं पिडी तो जो हमारे पिछ डायमेटर निकालने का फोर्मूला होता है वो होता है हमारा एन अपॉन एन इंटू मोड्यूल अपॉन कोस हैलिक्स एंगर तो यह हमारे पिछ डायमेटर निकालने का फोर्मूला होता है पिछ डायमेटर को हम पीडे भी कहते हैं तो यह पीडे निकालने का हमारा फोर्मूला होता है जहां पर एन हमारी दांतों की संग्या है जो हमें दे रखी है 40 और मोड्यूल हमारा दे रखा है 2 और यहां पर को इंकी वैल्यु रख देते हैं एन्न होगी हमारी दातों की संकय स्थ चालिस मोडिल होगे हमारे यहां पर दो और यहां पर कोस हेलिक्स एंगल होगे हमारे तीज डिग्री तो देखिए यहां पर हमारे कोस तीज आ चुका है हम यहां पर कोस तीज की वैलियू रख देनी है देखिए किस तरीके से रखनी है 40 into 2 upon coast 30 की value क्या होती है दोस्तों तो coast 30 की value होती है यहाँ पर root 3 upon 2 यह coast 30 की value होती है तो हमने यहाँ पर coast 30 की value रग दी है देखिए आप क्या करते हैं जो देखिए यहाँ पर जो upon के upon में होता है वो उपर के तरफ चला जाता है गुणा में यहां पर तुदेख्या हम इसे 2 को उपर लेकर जाएंगे देखे किस तरीके से 40 इंटू 2 upon root 3 तो देखे दोस्टों यह हमारा upon के upon में है तो यह हमारा उपर की तरफ चला जाएगा यहां पर कुड़ा में आ जाएगा तो देखिए अब हम इसके गुणा कर देते हैं 40 दूनी 80, 80 दूनी 160 160 upon root 3 तो जो अब हमारी root 3 की value होती है वो होती है हमारी 1.73 यह हमारी root 3 की value होती है जो हमने यहां पर रख दिये 1.73 तो अब हम 160 को हम 1.73 से भाग करेंगे तो यहां पर हमारा आ जाएगा 92.48 mm यह देखिए दोस्तों हमारा PD निकल कर आ चुका है यहां पर हमारा pitch diameter 92.84 mm हमने PD निकाल लिया अब बात कर लेते हैं OD के बारे में यानि outside diameter के बारे में तो OD किस तरीके से निकालते हैं देखिए OD outside diameter देखिए outside diameter निकालने का भी हमारा एक formula होता है हमारा PD पिलस टू इंटू मोडियोल यह हमारा OD निकालने का formula होता है तो जहां पर हमें PD की value रखनी है और module की value रखनी है हमें तो हमारी PD की value जो देखिए हमने यहां पर निकाली थी हमें 92.48 हमें यहां पर रख देनी है PD की value यहां पर रख देते हैं 92.48 plus 2 इंटू हमारा module कितना दे रखा है यहां पर देखिए हमारा module हमें 2 दे रखा है तो module रख देते हैं 2 तो देखिए अब हम इसको कर लेते हैं 92.48 पिलस तो जोनी 4 हो जाएगा हमारा और यहाँ पर हम इसमे 92.48 में 4 जोड़ देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा 96.48 एमेम तो यह हमारा आउटसाइड डामीटर आ चुगा है 96.48 एमेम अब हम बात कर लेते हैं होल देप्ट के बारे में तो अब हम इसकी होल देप्ट निकालेंगे दोस्तो होल देप्ट निकालने का फोर्मूला होता है हमारा अडेंडम प्लस डेंडम यह हमारा होल देप्ट निकालने का फोर्मूला होता है तो हमें अडेंडम कितना दे रखा है यहाँ देखे हमें अडेंडम दो दे रखा है जो हमारा मोडिल होता है वह हमारा अडेंडम कहलाता है तो यहाँ पर हमें अडेंडम कितना दे रखा है देखे दो यहां पर हम दो आडेंडाम लिख देते हैं और यहां पर देखे टेंडाम हमने हैं यहां उपर लिका लए था कितना आया था हमारा विखे two-point three-one four हमारा अडेंडाम आया था तो यह लेili तो पॉइंट 314 तो यह हमारा डेंडम आ चुका है तो अब हम दो को इसमें जोड़ देंगे तो देखिए हमारा कितना आ जाएगा 4.314 mm यह देखिए हमारी होल्ड आप आ चुकी है अब बात कर लेते हैं अब बात कर लेते हैं हम इसके अब हम इंडेक्सिंग मुवमेंट की बात कर लेते हैं कि हमारी इंडेक्सिंग मुवमेंट कितनी है यहाँ पर तो देखिए इंडेक्सिंग मुवमेंट की बात कर लेते हैं तो इंडेक्सिं मूमेंट निकालने का हमारा फॉर्मूला होता है चालिस अपॉन एन तो यहां पर हमारा एन एन है दान्तों की संख्या तो हमें दान्तों की संख्या कितनी दे रखी है यहां देखिए हमें दान्तों की संख्या 40 दे रखी है तो हम यहां पर दान्तों की 40 रख करने है कि जो ऐसे जंके से गुड़ा करने है जिसके हमारे पास प्लेट होनी चाहिए तो हमारी हमारे पास 15 15 नंबर की प्लेट भी होती है 16 नंबर की 17 की भी होती है 18 19 20 21 23 27 29 ऐसे नंबर की तो यह देखिए यह देखिए कुछ इस तरीके सा हमारी 15 नंबर की प्लेट आ चुकी है और 15 होल हमारे सरकिल में आ चुके है यानि हमें प्लेंजर पिन को पूरे पूरे जिस होल में से निकालेंगे हम उसी होल में जाकर वापिस सेट करना पड़ेगा तो यह देखिए हमारी 15 नंबर की प्लेट आ चुकी है हमारी तो यहाँ पर लेग देते हैं प्लेट नंबर 15 देखिए 15 नंबर की प्लेट आ चुकी है और हम उसके इंडेक्सिंग करेंगे हम उसकी 15 होलों की इंडेक्सिंग करेंगे और हमारी प्लेट नंबर भी पंद रही है तो हम जिस होल में से प्लेंजर पिंक को निकालेंगे वापस उसी होल में लाकर साइट कर देंगे हमारी जोब अगले दानत के लिए तेयार हो जाएगी तो देखिए अब हम बात कर लेते हैं कि अब हम बात कर लेते हैं जोप की रीड़् के बारे में तो जोप की हम जोब की लीड तो जो हमारी जोब की लीड को निकालने का हमारे एक फॉर्मूला होता है वो होता है हमारा 410डगां यहांपर हमें पीड दे रखा है ओपर की तरफ हमें यहांपर पीड दे հखा हैnova2.48 तो हमें यहांपर पीड की वैली रख देनी है तो देखें यहांपर हम रख देते हैं 92.48 into π कमान कितना होता हमारे 22 बट्टे साथ 22 अपॉन सेविंग और यहाँ पर हमारे 10 ठीटा 10 तीस देखिए दोस्तों हमारे यहाँ ठीटा कितना दे रखा है हेलिक्स अंगल हेलिक्स अंगल ही हमारे यहाँ पर ठीटा है देखिए हम लिख देते हैं यहाँ पर तो यह देखिए हमारे 30 डिग्री दे रखा है तो यहाँ पर हम लिख देते हैं ठीटा कि वैली 30 डिग्री तो यहाँ पर हम 10 तीस कमान लिख देते हैं कितना है 92.48 इंटू 22 अपॉन 7 दोस्तों जो हमारे टैन्थी आमाण होता है वह होता है हमारा root 3 upon three तो आम होब होता है अब देखिए यह हमारी जो common के अपूर अपूर नहों होता है वह उपरsembun下 which ओप नुसक्ता है और यहां जो अपर टर तर अपूरण में होता है वह नीचे नीचे की तरफ गुणा में आ जाता है देखि किस तरीके से बायन बे पॉइंट फॉर एट इन्टू 22 तो देखि ये अपन के अपन में है तो ये उपर की तरफ गुणा में चला जाएगा वो ये यहाँ पर आ जाएगा हमारा तीन के वारतीन उपर की तरफ गुणा में चला जाएगा और ये ज़ो हमारा उपर की तरफ बाइस अपन साथ ये उपर की तरफ अपन में है तो ये नीचे की तरफ आ जाएगा मैं तूरत थि बाइन्टू 7 ये देखि कुछ इस तरीके सांवारा आ चुका है कुछ इस तरीके सा हमारा आ चुका है देखिए अब हम इसकी गुणा कर लेते हैं सब इन सब की गुणा कर लेते हैं तो हम बयान में पॉइंट फॉर एट इंटू बाइस इंटू तरी की गुणा करेंगे तो हमारे यहां पर आ जाएगा 6103.68 यह देखिए हम 92.48 इंटू बाइस इंटू 3 की गुणा करेंगे तो हमारे यहां पर आ जाएगा 6103.68 अब बात कर ले दें हम इसकी रूट 3 इंटू 7 तो अब हम रूट 3 की गुणा साथ से करेंगे तो यहां पर हमारे आ जाएगा 12.11 तो यह कुछ इस तरीके से हमारे आ जाएगा अब हम 6103.68 को हम 12.11 से भाग कर देंगे तो यहां पर हमारे आ जाएगा 504.01 एमें तो यह हमारे जोब के लिए राच चुकिए अब हम बात कर लेंगे मसीन लीट के बारे में तो मसीन लीट के बारे में जाने से पहले हम एक बात नोट करेंगे यहां पर जो हमारी हम्ट मिलिंग मसीन होती है फ्रेंड जो हमारी हम्ट मिलिंग मसीन की लीड लीड स्कू के पीछ यह बात नो टनल आए कि यहाँ पर जो हमारी हम्टी मिलिंग मसीन होती है उनकी लीडिस्क्रू की जो पीछ होती है वो हमारी पांच एमम होती है पांच एमम होती है और हेलिकल गेर काटते हमें और हेलिकल गेर काटते हमें लीड चालिस इंटू फाइब होती है तो यह बात यहाँ पर नोट करने लाए कि जो हमारी हम्टी मिलिंग मसीनों की लीड रिस्क्रू के पीछ होती है वो हमारी पांच एमम होती है और हेलिकल गेर काटते हमें लीड होती है वो हमारी 40 इंटू पांच एमम तो जो हमारी ये पांच है वो जो हमारी पांच है और जो हमारी ये 40 होती है वो होती है वो होती है अहले कर गेर काटते समय लीड तो अब हम मसीन लीड के बारे में जान लेते हैं मसीन लीड थो मसीन हमारे सिंपल हम यह वाला फॉरमूला लगा देंगी तो हमारी हम पर मसीन लीड आयेगी है 14j का गुवना हम 5 से करेंगी तो हम आजाएगा 200ollen है यह देखिए कुछ इस तरीके से हमारी मसीन लेड आ चुकी है अब हम बात कर लेते हैं गेर ट्रेंड के बारे में तो गेर ट्रेंड का जो फॉर्मूला होता है वो होता है हमारा मसीन लेड और अपन होता है जो ब्लेड तो यहां पर हमारा मसीन लेड देखिए कितना आया था 200 mm और जो हमारा जो ब्लेड है जो हमारे यहां पर देखिए जो ब्लेड था वो हमने कितना निकाला था तो ब्लेड तो जो हमारे जो ब्लेड होता है उसे हम जीरो जीरो की वैलियू में रखते हैं जैसे मान लीजी हमारा 504 है तो हम इसे ऐसी संक्या लएंगे जो लाष्ट में 0 इसके करीब आता हुग जैसे मान लीजी यह यहां पर 504 है तो लाश्ट की संके जीरो करने के लिए हम इसे यहाँ पर 500 लेंगे तो जोब की लीड जो हम यहाँ पर 500 रखेंगे अगर यहाँ पर हम यहाँ पर अगर 500-6 होता तब हम यहाँ पर 500-10 लेते क्योंकि जो संके जीरो वाली करीब होती है हमारी वो संक्या हम यहां पर रखते हैं जोब की लीड में तो यहां पर हम 500 रख रहे हैं क्योंकि यहां पर चार के करीब में 500 है तो इसमें हम यहां पर 500 रख रहे हैं तो अब यहां पर हम जोब लीड 500 रख देंगे अब यहां पर हमें देखिए किस तरीके से काटना है हम इसको यह क कब देते हैं तो यहां पर हमारा बचिए सोचे आप वो दिखा देते हैं जो हमारे गेर की सूची है वो देखिए चेंज गेर के चेंज गेर के हमार 12 गेर सोते हैं वो कुन-कुन से होते हैं देखिए 24, 24, 28, 32, 44, 48, 56, 75, 72, 86, 100 अगर हमें ऐसी संक्य से गुना करनी है कि हमें ऐसी संक्य से गुना करनी है कि यहां पर 12 गेर में से एक गेर मैच हो जाए यहां पर तो देखिए हम ऐसी संक्य से गुना करते हैं मान लिजिए हम यहां पर 20 से गुना करते हैं उपर नीचे 20 से गुना होगी तो यहां पर हमारा आजाएगा बेजुन चालिस कि और बीस फंजे सो तक यहाँ प्रमारा आचुका है 40 बर्टटे सो अब यहां पर हम देख लेते हैं कि चालिस मारे कि हम्भानिध है के नहीं और सो के की है के प्रमाऱ् यहां पर चालिस 기स का एर और यहां पर हमारा सो दानतों वाले गoples भी है तो हमारी सिंपल लिंडैक्सिंग से हलेकल गेर काट सकते हैं सिंपल लिंडैक्सिंग से बिलकुल असांने से यहां पर हेलेकल गेर कट जाएगा कट जाएगा तो यह देखे फ्रेंड हमारा जो ड्राइवर आ चुका है वो हमारा 40 आ चुका है और जो हमारा ड्रीवन है वो हमारा 100 नमबर का गेर आ चुका है अब देख लेते हैं हम यहाँ पर हमारा कटन नमबर कौन सा लगेगा तो यहाँ पर बात कर लेते हैं हम कटन नमबर की तो कटन नमबर देखने के लिए हम सबसे पहले दान्तों की संक्या देखने पड़ती है तो यहां पर हम दान्तों की संक्या देख लेते हैं कितनी है यहां पर देखिए हमारी दान्तों की संक्या 40 दे रखी है तो हम इसके लिए एक यहां पर एक यह देखिए हैं यहां पर दे कि यहाँ पर देखने समें हम उसके सामने वाले नंबर कर दो किसंग्या है 4 tô यहां पर देख लेते हैं यहां seven Indyumin यहां पर तीन लगीगा तो हमारे कटर नंबर यहां पर आ चुका है तो इसी तरीकसा हम कटन नमर कर चैन करते हैं अगर हमारे मानलिजी मालिजी 30ुमात तीम्स ढा Emmickaicky लिदा तो यहां पर देखेंगे 26 से लेक्ट 34 तक मेंगर हमारे दान दान वाले केर्स होगा तो उसमें चान नंबर का कटल लगेगा लेकिन हमारे 40 40 40 दाते हैं तो यहां देखना पड़ेगा हमें 35 के पीच में हमारा 40 आता है तो यहां पर देखिए तीन नंबर का कटल लगेगा तो यहां पर देखिए हमारा कटल नंबर तीन आज हुआ है तो यह देखिए हमने बिल्कु सिम्पल इंडेक्सिंग से सब्सक्राइब को हालिकल गेर की की केलिकुलेशन करना से काया है बिल्कुल आसान तरीके चाहिए आप भी बड़ी चाहते हैं तो आप बतल भी सकते हैं यहां पर आप दान्टों की संक्या हँआ इसंक्य प्रख तू सहते हैं आप 48 sea प्रख सकते हैं और अगर इसेह अगर विए इहां पर दान नादों संक्य इतनी एक एक पर एक इस अधियन करना करना सीख जाएंगे अकर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना और आप हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हम इसी तरफी की वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं यह देखें दोस्तों यह हमा वाली हमारी ड्रेवन है और यह जो बीच वाला हमारी आइडलर गेर है और यह हमारी इंडेक्सिंग हैड लगा हुआ है और यहां पर हमारी जोब बंदे हुई है और यह हमने टैली स्टोक टैली स्टोक लगा रखा है और जैसे कि टेबल आपको दिखाई दे रही है एंगल मे तो देखिया हम एंगल की बात कर लेते हैं इसकी देखिए एंगल यहां पर तीज टिगरी दिखाई दे रहा है आपको तो यह टेबिल हमारे तीज टिगरी पर घूमा हुई है जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है कि अ कि देखिए कुछ इस तरीके से इस तरीके सẽह है लिकल गार गयर काट सकते हैं और यह हमारी रख बेख लेते हम प्लयट कि बात कर लेते हैं तो यह हमारी प्लेट है बंड्रह से लेकर और यह देखे प्लेट में यहां पर प्लेंजर प्लेंट भी लग हुई है और हम इस तरफ से दिखाते हैं आपको यह देखे कुछ इस तरीके से सैट करना पड़ता है इसको अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक जरू करना हम इसी तरीकी वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में